स्वारोजगार प्राप्त श्रमिक, सेल्फ इंप्लोईट लेबर इसका उदाहरण है सबजी विक्रिता जो प्रति दिन सबजियों को थोग बाजार से खरीद कर शहरों में घूम घूम कर बेचते हैं वे किसी नियोकता के कर्मचारी ना होकर स्वारोजगार में नियोजित हैं सबजीयों के विक्रे से हुए मुनाफे से उनकी आवशक्ताओं की पूर्ति होती हैं सबजी के धंधे में उनकी आय सुनिश्चित नहीं हैं वे कार करने के लिए सुरक्षा की परिधी जैसे दुरगटना भीमा, भविश्यनिधी आदि कई लाभूं से वन्चित रहते हैं आकुशल श्रम, अन्सकिल्ड लेबर शहरों के चावडी बाजारों में छोटे-छोटे काम जैसे मजदूरी, पुताई, मरम्मत, आधी काम करने वाले लोग आकुशल श्रमिकों की श्रेणी में आते हैं इन में अधिकांश ग्रामिन प्रिष्ट भूमी से आते हैं, इनके भी रोजगार के अवसर सुनिश्चित नहीं होतें, इसकी वज़ा से इनकी आए भी अनिश्चित रहती हैं हमारे प्रदेश में इनकी संख्या अधिक हैं अपने शहर में किसी पड़ाव जहां मज़दूर काम की तलाश में जमा होते हैं, पर जाकर अकुशल श्रमिकों से बाते कर पता करें कुशल श्रम, स्किल्ड लेबर कुशल श्रम में विशेश तरह की व्यवसाईक योग्यता प्राप्त व्यक्ति जैसे वकील, डॉक्टर, अध्यापक, इंजीनियर, तक्नीकी योग्यता संपन्य व्यवसाई आदि सम्मलित होते हैं संगठित छेत्र में कारेरत कर्मचारियों को व्यवस्थित कारे परिसर एवं अन्य सुधाएं प्राप्त होती हैं उनकी सहायता के लिए अन्य सहायक भी उपलब्ध होते हैं अब हम एक कुशल शमिक की कल्पना करें जो किसी बड़े कारखाने में चार्टर्ड एकाउंटेंट हैं उसे कारखाने में एक कार्याल है और सहायता के लिए अधिनस्त कर्मचारी प्राप्त हैं वे प्रत्यक महीने एक सुनिश्चित वेतन और अन्यलाब प्राप्त करते हैं वेतन की प्राप्ती के बाद वे आयका निश्चित भाग वे करते हैं और बचे हुए भाग की बचत करते हैं इसी बचत से वे भविश्य की योजनाओं पर वे का प्रबंधन करते हैं Chartered Accountant बनने के पूर्व उसे एक मानक सेक्षणिक योगिता प्राप्त करनी पड़ी और स्कूल कॉलेज की पढ़ाई के बाद भी व्यवसाईक अध्यन करने के बाद ही वे एक कुशल व्यवसाईक शमिक बन पाए सरकार कुछ व्यवसाईओं के लिए मालिकों द्वारा दी जाने वाली मजदूरी को निश्चित कर देती है भारतिय कानूनों के अनुसार कोई भी नियोकता जब किसी को काम पर लगाता है तो उन्हें मजदूरी देनी होती है हाला कि सरकार ने कुछ व्यवसाईओं के लिए मजदूरी की ये दरे निश्चित कर दी है मजदूरी की ये दर 2014-15 की है जो रायपूर समेत पूरे 36 गड़ में लागू है तो आए देखते हैं ये दरे क्या है उत्पादन की व्यवस्था जैसा की प्रारंभ में कहा गया है कि उत्पादन की प्रक्रिया के लिए चार कारकों की आविशक्ता है अभी तक हमने भूमी और श्रम की बात की है हमने कई उदाहरनों से समझने की कोशिस की है कि इसकी व्यवस्था कैसे की जाती है उत्पादन के लिए भूमी और प्राकृतिक संसाधनों जैसे पानी, खनीज, आधी की पहली आविशक्ता होती है दूसरी आविशक्ता श्रमिकों या कामगारों की होती है ये वे लोग हैं जो श्रम करते हैं कुछ उत्पादन गतिविधियों में उच्च प्रसिक्षित और सिक्षित कामगारों की आविशक्ता होती है जो दिये गए कामों को कर सके अन्य गतिविधियों में उन कामगारों की आविशक्ता होती है जो हाथों से काम कर सके प्रत्तेक कामगार उत्पादन के लिए आवेश्यक श्रम उपलब्द कराता है यहां श्रम से आशे केवल हाथों से किये जाने वाले श्रम से नहीं है आम बोलचाल की भाशा से अलग यहां श्रम का तातपरी है उत्पादन में लगने वाला हर तरह का मानविय प्रयास जिसके लिए मजदूरी या वेतन दिया जाता है और कामगार वा मालिक का एक संबंध बनता है उपर हम दो साधनों कार को भूमी और श्रम की चर्चा कर चुके हैं तीसरा साधन कारक है पूंजी तीसरा साधन कारक है